Hello friends, welcome to my channel English Gyan. Guys, आज की जो वीडियो मैं आपके लिए लेकर आई हूँ ये है डेली यूज सेंटेंस। जो लो, जिन लोगों के पास टाइम ही नहीं है ग्रामर को सीखने का या पढ़ने का, उनके लिए ये सेंटेंस बहुत ही हेल्पफुल है। ठीक है, वो अपनी रोज़ की लाइफ में इन सेंटेंस को यूज़ कर सकते हैं और इंग्लिश को सीख सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। द फर्स्ट वन इज़ कौन कौन जाएगा मेरे साथ। अगर हम पूछना चाहते हैं अपनी फैमिली में बैठकर या बच्चों से पूछना चाहते हैं कि कौन कौन जाएगा, who all will go with me, हम यूज़ कर सकते हैं very easily, who all will go with me. बच्चे कभी नहीं गए, चिल्ड्रन नेवर वेंट। मैंने उसे हर जगह ढूंढा, I search him everywhere, I searched him everywhere. उसने मुझे सारी बात बताई, he told me everything, he told me everything. मैंने कुछ भी नहीं पूछा, I didn't ask anything at all. Didn't means did not, यहाँ पे कॉन्ट्रैक्शन फॉर्म है, ठीक है, it means did not. I didn't ask anything at all. वो मुझे परेशान कर रहा है, he is bothering me, he is bothering me. बच्चे चुप क्यों नहीं रहते, why do children not keep quiet, why do children not keep quiet. ये मुझे परेशान कर रहे हैं, they are bothering me, ठीक है, वे मुझे परेशान कर रहे हैं, they are bothering me. हम बहुत देर तक उठे रहते हैं, we wake up till late, ठीक है, जैसे हम सेंटेंस यूज़ करते हैं किसी से बात करने के लिए कि हम बहुत देर तक उठे रहते हैं, we wake up till late. तुम वहाँ गए थे, you had gone there, you had gone there. मुझे ये अच्छा नहीं लगता, I don't like this, I don't like this. उसने मुझे बताया है, he has told me, he has told me. वो दिन रात क्यों पढ़ता है, why does he study twenty four hours, why does he study twenty four hours. पैसा आदमी की नीयत बदल देता है, मनी चेंजेस वंस कैरेक्टर। मैंने ऐसा नहीं सोचा था, I had not thought so, I hadn't, ठीक है, अगेन कॉन्ट्रैक्शन फॉर्म है, had not, I hadn't thought so. ये गिलास किसने रखा यहाँ, who kept this glass here, who kept this glass here.
I hope ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो गाइस प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा ताकि हर रोज़ ये नोटिफिकेशन जो है वो आपको आती रहे और आप इंग्लिश को सीखते रहें। So guys, God bless you, take care.